नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको UP polytechnic 2021 entrance examination के लिए जो फॉर्म जारी किया गया है उसकी सभी महत्वपूर्ण डिटेल्स बताएंगे। और जो भी लोग UP polytechnic 2021 entrance examination की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि वे जो लोग जो इस साल UP polytechnic entrance examination देने वाले हैं, उन सभी लोगों के लिए यह वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगी और बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, UP JEE polytechnic Uttar Pradesh joint entrance examination polytechnic के लिए board of technical education UP conduct करता है। इससे एडमिशन लिया जाता है वेरियस कोर्सेज में, जैसे कि diploma, post diploma, post graduate diploma in engineering technology and management programs. इन सभी कोर्सेज में आपको एडमिशन मिलता है। ये सभी courses board of technical education UP से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को यह बता दूं, उत्तर प्रदेश के सभी गवर्नमेंट या फिर एडेड या फिर प्राइवेट जितने भी कॉलेज हैं, उन सभी के लिए फॉर्म भरने और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने और एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने के लिए और रिजल्ट जारी करने के लिए और काउंसलिंग कराने के लिए एक ऑफिशियल साइट बनाया गया है, बना हुआ है पहले से ही। वो है http://jeecup.nic.in। तो इस वेबसाइट पे सभी प्रक्रियाएं पूर्ण होगी जो आपको ऊपर हमने बताया है, और यहाँ पर सभी आपको इम्पोर्टेंट जानकारियाँ भी मिलेंगी। तो आप इस वेबसाइट को फॉलो करते रहिए। चलिए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बताना चाहेंगे इम्पोर्टेंट डेट्स, इस एग्जामिनेशन के इम्पोर्टेंट डेट्स क्या क्या हैं। तो अप्लीकेशन फॉर्म भराना जो स्टार्ट हो गया है वो फरवरी से ही स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट है इसका मार्च में के लास्ट में इसका एप्लीकेशन फॉर्म भराना बंद हो जाएगा। और लास्ट डेट है फीस पेमेंट का, वो भी मार्च ही 2021 ही है। एग्ज़ाम डेट है आपका 15 से 20 जून 2021, इसके बीच में आपका एग्ज़ाम होगा। अलग अलग ज़िले में अलग अलग सेंटरों पे एग्ज़ाम अलग अलग दिन कंडक्ट कराया जाएगा। एडमिट कार्ड जो अवेलेबल होगा आपका जून में ही अवेलेबल होगा और आपके एग्ज़ाम से 10 दिन पहले लगभग अवेलेबल हो जाएगा। और रिजल्ट जो डिक्लेयर होगा वो जुलाई में डिक्लेयर होगा रिजल्ट।
तब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अप्लीकेशन फ़ीस कितना है, फॉर्म भरने का फ़ीस कितना है, तो सभी जनरल, OBC और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वालों के लिए, EWS वालों के लिए 350, 350 रुपये प्लस बैंक चार्ज है, मतलब 350 रुपीज़ प्लस जो भी आपका बैंक चार्जेज एक्स्ट्रा लगेगा, इतना हुआ आपका। और SC और ST वालों के लिए 250 रुपये प्लस बैंक चार्जेज, मतलब 250 रुपीज़ प्लस जो भी आपका बैंक चार्जेज लगेंगे एक्स्ट्रा, वो उतना फीस आपको पे करना होगा। और ये जो फीस आप पे करेंगे वो डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड से या फिर नेट बैंकिंग या फिर मोबाइल वैलेट या फिर कैश कार्ड या ऑफलाइन यदि आप करना चाहेंगे तो ई चालान फ्री मोड के माध्यम से, ई चालान फी मोड के माध्यम से आप इसे कर सकते हैं। दोस्तों अब आपको बताएंगे कोर्स वाइज एलिजिबिलिटी डिटेल्स, हर कोर्स के लिए, सभी कोर्सेज के लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए आपको, उसका फॉर्म भरने के लिए आपको हम बताएंगे। तो ग्रुप ए में डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग के लिए, जो कि 3 साल का कोर्स है, आपको योग्यता होनी चाहिए आपकी क्लास 10 आपका पास होना चाहिए, कक्षा 10वीं आप उत्तीर्ण होने चाहिए कम से कम 35% अंकों से, और फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ में कम से कम 50% अंकों से आपका टोटल ओवरऑल 35% के ऊपर होना चाहिए, और केवल फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में इन तीनों विषय में आपका 50% के ऊपर होना चाहिए, तो आप एलिजिबल हैं इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए। दूसरा है group B diploma in agriculture engineering, जो कि कोर्स है 3 साल का। इसकी योग्यता होनी चाहिए कक्षा 10 पास एग्रीकल्चर विषय के साथ, और फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और एग्रीकल्चर में 50% मार्क्स के ऊपर आपका होना चाहिए। अगला कोर्स है group C fashion designing and garments technology. ये भी कोर्स 3 साल का है और इसमें भी योग्यता होनी चाहिए आपके कक्षा 10 पास कम से कम 35% अंकों के साथ। अगला है ग्रुप सी का ही है होम साइंस, जिसका ड्यूरेशन है 2 साल। इसकी एडमिशन लेने की योग्यता होनी चाहिए कक्षा 10 पास कम से कम 35% अंकों के साथ। अब आगे बढ़ते हैं ग्रुप सी टेक्सटाइल डिज़ाइन के लिए, जो कि 3 साल का कोर्स है, आपको 10 पास होना चाहिए कम से कम 35% अंकों के साथ। और ग्रुप सी में एक और है टेक्सटाइल डिज़ाइन प्रिंटिंग, ये भी 3 साल का कोर्स है, इसमें भी कक्षा 10वीं पास होना चाहिए कम से कम 35% अंकों के साथ। अगला है डी। डी में 2 हैं, एक modern office management and सेक्रेटरियल प्रैक्टिस और दूसरा है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस। इन दोनों के लिए 12th पास होना चाहिए। पहले वाले के लिए modern office management and secretarial practice के लिए 12th पास या फिर अपीयर्ड हो आप, हिंदी या फिर हिंदी और इंग्लिश सब्जेक्ट में कक्षा 10वीं या फिर 12वीं में। और दूसरे के लिए केवल 12th पास होना चाहिए या फिर आप अपीयर हो इस साल। और सब्जेक्ट्स में कितना अंक चाहिए आपको, इंग्लिश और हिंदी कंप्रीहेंशन में 30% कम से कम अंक चाहिए, रीजनिंग इंटेलिजेंसी में 35% अंक चाहिए, न्यूमेरिकल एबिलिटी में कम से कम 10% अंक चाहिए और जनरल अवेयरनेस में कम से कम 25% अंक चाहिए। यदि आपके पास इतना है तो आप एलिजिबल हैं इस कोर्स के लिए। अगला है ई, ग्रुप ई। ई में दो हैं, E1 और E2। E1 bio वालों को कहा जाएगा और E2 maths वालों को कहा जाएगा। कोर्स का नाम है डिप्लोमा इन फार्मेसी और ये एक 2 साल का कोर्स है। इसके लिए जो आपको योग्यता होनी चाहिए आपका 10+2 मतलब 12वीं का एग्ज़ाम साइंस में और कम से कम आपके 50% अंक हों तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और आगे बढ़ते हैं हम group F, post graduate diploma in biotechnology, ये भी 1 साल का कोर्स है। इसके लिए आपको BSc degree होना चाहिए आपका बायोलॉजी में, केमिस्ट्री या बायो में भी हो सकता है। इन सभी सब्जेक्ट में यदि आप किसी में BSc किए हों तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। अगला कोर्स है ग्रुप जी का, post graduate diploma in computer application, ये भी 2 साल का कोर्स है। इसके लिए किसी भी स्ट्रीम में किसी भी आप विषय से आप यदि बैचलर्स डिग्री आपके पास स्नातक डिग्री है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। ग्रुप जी में बहुत सारे कोर्सेज हैं एक एक साल के। इसके लिए आपको बैचलर डिग्री होना चाहिए और आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। जी में बहुत सारे कोर्सेज हैं। आगे चलते हैं हम ग्रुप एच में है diploma in hotel management and catering, ये भी एक 3 साल का कोर्स है। इसके लिए जो योग्यता होनी चाहिए है 10+2 मतलब 12वीं का एग्ज़ाम कम से कम 50% अंकों के साथ आप उत्तीर्ण होने चाहिए तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। आगे है group I, diploma in aircraft maintenance engineering, ये भी एक 3 साल का कोर्स है। इसके लिए जो योग्यता होनी चाहिए वो 10+2 एग्ज़ाम मतलब 12वीं का एग्ज़ाम उत्तीर्ण होना चाहिए। फिजिक्स केमिस्ट्री या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स ग्रुप से, और इन सभी सब्जेक्ट में आपका 50% से ऊपर मार्क्स होना चाहिए।
आगे है यहाँ पे diploma in aircraft maintenance engineering avionics, ये भी 3 साल का कोर्स है। और ऊपर वाला एवियोनिक्स नहीं था, इसमें एवियोनिक्स है, मतलब कि जो एयरक्राफ्ट वाले हैं पैसेंजर। इसमें भी आपका 10+2 मतलब 12वीं के एग्जाम आपका उत्तीर्ण होना चाहिए और 50% अंकों के ऊपर होना चाहिए फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री सब्जेक्ट्स में। अगला है group G post graduate diploma in information technology, यह एक साल का कोर्स है और इसमें आपका डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग मतलब डिप्लोमा किए हैं इंजीनियरिंग में किसी भी ब्रांच से, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। इस कोर्स के लिए आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। अगला है ग्रुप के का डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, 2 साल के कोर्स होता है, इसे लेटरल एंट्री भी कहते हैं। इसमें K1 से K8 तक के लिए दिए गए हैं। इसमें अलग अलग ब्रांच से अलग अलग चीज़ है, तो ये के ग्रुप वाला K1 से K8 तक के लिए है। और इसमें भी आपको 10+2 एग्ज़ाम साइंस से उत्तीर्ण होना चाहिए या फिर कक्षा 10 आप उत्तीर्ण हो ITI certificate के साथ। यदि पास ITI का सर्टिफिकेट है तो भी आप इसको भर सकते हैं। आगे हम आपको बताना चाहेंगे कैसे अप्लाई करें इन सभी चीज़ों का इंस्ट्रक्शंस। तो अप्लाई करने के लिए आपको फ़ोटोज़ लगेंगे। फ़ोटोज़ के लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आप अपना कलर फ़ोटो जो है इसको अपलोड करेंगे और उसका फाइल साइज होना चाहिए 10 KB से 200 KB के बीच में और डायमेंशन होना चाहिए 3.5 सेंटीमीटर इंटू 4.5 सेंटीमीटर। और इसमें कोई भी एकदम क्लियर फ़ोटो होना चाहिए, कोई भी गलत आप चश्मा लगाए होंगे तो आपकी आंखें साफ साफ दिखनी चाहिए। ये सभी चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। और ये फ़ोटो नया होना चाहिए, 3 महीने के ऊपर का पुराना नहीं होना चाहिए, 3 महीने के अंदर का होना चाहिए। और आपका थंब इम्प्रेशन भी लगेगा इसमें, तो आप अपने बाएं हाथ के अंगूठे का इम्प्रेशन यहाँ पे अंगूठे का निशान लगाएंगे और उसको अपलोड मारेंगे। सिग्नेचर के लिए इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि आप अपना सिग्नेचर करेंगे, लेकिन वो कैपिटल लेटर्स नहीं होना चाहिए, स्मॉल लेटर्स में होना चाहिए और ये JPG format में होना चाहिए, 4 KB से 30 KB के बीच में का होना चाहिए और इसका डायमेंशन होना चाहिए 3.5 सेंटीमीटर इंटू 1.5 सेंटीमीटर। इस डायमेंशन के आप सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। हम लोग आगे बढ़ते हैं।
पेपर के बारे में आपको बताते हैं, अबाउट UPJE polytechnic paper. तो जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन है ये ग्रुप A, group E1 और E2 के लिए ऑफलाइन मोड में होगा केवल, और सभी ग्रुप के लिए B, C, D, F, G, H, I, K1, K2, K3, K4, K5, K6, K7 और K8, इन सभी ग्रुप का पेपर भी ऑनलाइन मोड में होगा सेलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स में। और आगे बढ़ते हैं हम टाइप ऑफ एग्जामिनेशन। तो सभी जो 2021 में जो एग्ज़ाम होंगे उनके पेपर में 100 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पी प्रश्न, आप उसमें टिक मारेंगे। और जो मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर होगा, चॉइस आप जो कर सकते हैं वो हिंदी या फिर इंग्लिश में, दोनों पेपर दिया होगा, एक कॉलम बना होगा बीच में, एक साइड हिंदी में रहेगा, एक साइड इंग्लिश में रहेगा। आप उसमें से किसी भी को पढ़ के करके उसको आंसर कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, इस वीडियो में हमने पॉलिटेक्निक UP polytechnic 2021 के एप्लीकेशन के फॉर्म के बारे में सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दे दी हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और जिन्हें भी ज़रूरत हो उन्हें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching this video. धन्यवाद।